Hello guys and welcome back in the new video. तो गाइस बिना देर के चलिए स्टार्ट करते हैं आज की धमाकेदार कमाल की वीडियो को। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्यों sumire Hoshino को Doraemon Series में एकदम बीचों बीच में जोड़ा जाता है। तो ऐसी कौन सी ज़रूरत पड़ गई थी कि sumire Hoshino को Doraemon Series में बीचों बीच में जोड़ा जाता है। अगर हम लोग doraemon की ओल्ड एनिमेशन या फिर मांगा को देखेंगे तो उसमें sumire Hoshino की कहीं भी प्रेजेंस नहीं है। जी हाँ गाइज, मैं उसी sumire Hoshino की बात कर रहा हूँ जो Perman Series का एक मेन कैरेक्टर है, जिसे हम लोग पाको के नाम से भी जानते हैं। क्या Doraemon Series में sumire Hoshino को स्टूडियो वाले इस वजह से जोड़े हैं कि वह हमें इन फ्यूचर Perman से रिलेटेड कुछ ना कुछ बता सकते हैं, या फिर ये स्टूडियो वालों की एक गलती है जो कि गलती लगती नहीं है, क्योंकि पहले ही एपिसोड में हम लोग देखते हैं sumire Hoshino नोबिता से मिलती है और मिलने के बाद वो नोबिता को मिसो के बारे में बता देती है। हम लोग ने तो ये एपिसोड बहुत ही बार देखा है और जिसमें sumire Hoshino जो रहती है वो नोबिता को मिसो की फ़ोटो दिखा देती है, ये तो सभी लोग ने देखा है। तो यहाँ पे भी अगर हम लोग ये कहें कि बस sumire Hoshino को Doraemon Series में ऐसे ही जोड़ा गया है, उसका कोई मतलब नहीं है Perman Series से, तो आप लोग यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज और गलत हो सकते हैं, क्योंकि sumire Hoshino को जोड़ना एक बड़ी बात है। इससे पहले अगर हम लोग देखें Doraemon Series में बहुत सारे कैरेक्टर थे, बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ थे, जैसे सुबासा बहुत बड़ी सेलिब्रिटी बन चुकी थी Doraemon Series में, बट अब वो भी हमें बहुत ही कम देखने को मिलती है। अब उसकी जगह हमें एक सेलिब्रिटी देखने को मिलती है जो कि sumire Hoshino है। अगर गाइज मैं अपनी बात को सीधे तौर से कहूँ कि मैं कहना क्या चाहता हूँ, तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि स्टूडियो वाले Doraemon Series में sumire Hoshino को जोड़ के कोई गलती नहीं किए हैं। इन फ्यूचर Doraemon Series में sumire Hoshino की मदद से हमें Doraemon Series में Perman से रिलेटेड कुछ स्टोरीज़ देखने को मिल सकती हैं। इसके लिए मेरे पास कुछ प्रूफ हैं जो कि ये बताता है कि Doraemon Series में हम Perman से रिलेटेड कुछ स्टोरीज़ या फिर कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ Perman से देख सकते हैं। तो गाइस चलिए मैं आपको प्रूफ बताता हूँ। तो गाइस doraemon के एपिसोड में sumire Hoshino दो बार अपीयर हो चुकी हैं और जिसमें ही दोनों बार वो मिसो के बारे में बताती हैं। पहले एपिसोड में हम लोग देखते हैं सुमीरे जो रहती है वो एक बीच पे रहती है और वो नोबिता को मिसो के बारे में बताती है और फर्स्ट टाइम वो फ़ोटो भी दिखाती है। तो गाइस सेकंड एपिसोड के बारे में बात कर लेते हैं जिसमें हम लोग देखते हैं sumire Hoshino की सीक्रेट लव लाइफ के बारे में। बेसिकली उसमें एक बंदा होता है होजाइम डोजीरो जो कि sumire Hoshino से शादी करने की कोशिश करता है ज़बरदस्ती, बट आखिरी में सब कुछ सही हो जाता है और हम लोग देखते हैं आखिरी में sumire Hoshino वो लॉकेट पकड़ी रहती हैं जिसमें मिसो की फ़ोटो होती है और वही लॉकेट वाली फ़ोटो वो नोबिता को दिखाती है पहले एपिसोड में। तो यहाँ पे ये बात कनेक्ट होती है कि किस तरह दो एपिसोड में sumire Hoshino को दिखाया गया और दोनों ही एपिसोड में स्टूडियो वाले ऐसे कैरेक्टर के बारे में बता दिए जो कि Doraemon Series में था ही नहीं, मिसो के बारे में, जो कि एक परमैन का कैरेक्टर है और Perman Series Doraemon Series अलग-अलग हैं। यहाँ पर sumire Hoshino को ऐड करके दो एपिसोड में मिसो की कहानी बताकर अब स्टूडियो वाले इसे क्या जाहिर करना चाहते हैं वो तो मुझे नहीं पता, बट जितना मुझे लगता है कि इन फ्यूचर Doraemon Series में हमें परमैन से रिलेटेड कुछ ना कुछ इसी तरह देखने को मिल सकता है। तो भाई ये तो हो ही सकता है क्योंकि sumire Hoshino इस सीरीज़ में एकदम अचानक से लाई गई हैं और अचानक से लाने का मतलब है कुछ ना कुछ हमें इंटरेस्टिंग देखने को मिल सकता है। तो चलिए बात करते हैं सेकंड पॉइंट के बारे में। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं हमारे चैनल की मोस्ट कंट्रोवर्शियल वीडियो के बारे में। जी हाँ गाइस, इस वजह से ये कंट्रोवर्शियल है क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा चर्चे में आई थी लोगों के बीच में, क्योंकि एक कैरेक्टर की वजह से। तो हम लोग देखते हैं doraemon के एक एपिसोड में बॉडी एक्सचेंजमेंट वाला, जिसमें सब लोग एक दूसरे की बॉडी एक्सचेंज कर लेते हैं। तभी हम लोग देखते हैं शिज़ुका जो रहती है वो अपने रूम में बैठ के टीवी देख रही होती है। तभी उसे टीवी में हमें सेलिब्रिटी के तौर पे दो लोग दिखाई देते हैं। बेसिकली उसमें एक सेलिब्रिटी तो हमें पता है वो कौन थी, वो थी sumire Hoshino. अगर आप लोग इस फ़ोटो में देखें और ये जो टीवी में फ़ोटो है, इन दोनों को अगर मैच करेंगे तो आपको पता चलेगा ये लड़की कोई और नहीं sumire Hoshino है। यहाँ तो कंफर्म था कि ये sumire Hoshino है। और सेकंड जो ये sumire Hoshino जिसको गले लगाई है वो कौन है? अभी तक कि हमें Doraemon Series में ये बताया नहीं गया है कि ये लड़का मिसो है। तो मैंने यही प्रूफ किया था कि ये लड़का मिसो है। तो बहुत लोग ने कहा कि हाँ भाई यही मिसो और सुमीरे हैं, और बहुत लोग ने कहा नहीं भाई ये लोग बस एक एक्टर हैं। तो आप लोग के ओपिनियन जो हैं वो भी सही हैं। तो इस वीडियो में मैंने प्रूफ दिया है, आप लोग को देखना है तो देख लेना। तो Doraemon Series से हमें जितना भी परमैन से रिलेटेड जानने को मिलता है उसी हिसाब से हमें लग रहा है कि sumire Hoshino को ऐड कर कर और Doraemon Series में परमैन की कुछ इमेजेस या फिर कुछ अपीयरेंस दिखाकर हमें साबित होता है कि Doraemon Series में परमैन से रिलेटेड कुछ ना कुछ वर्क चल रहा है, जिसकी अकॉर्डिंग sumire Hoshino को Doraemon Series में ऐड किया गया है। आपका क्या कहना है कि Doraemon Series में सुमीरे को क्यों ऐड किया गया, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो गाइस जाते जाते बस मैं आप लोग से यही कहूँगा, एक दिसंबर आने वाला है, तो आप लोग अगर परमैन की पटिशन पे साइन नहीं किए हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी यार, कम से कम उस पर साइन कर दो। एक दिसंबर तक ही हमारे पास एक ऐसी पटिशन रहेगी जिसकी वजह से हम लोग डिमांड कर सकते हैं परमैन की मूवीज़ के लिए। और अगर अभी तक ही आपने Facebook पर परमैन का ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ पे भी ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे परमैन से रिलेटेड बहुत ही छोटी-छोटी और बड़ी-बड़ी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहती है, तो हाँ उसे भी ज्वाइन कर लेना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने ज्वाइन किया कि नहीं किया। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।